देश में ओमिक्रॉन की बड़ी रफ्तार, गुरुवार को छियानवे नए मामले सामने आए। कोरोना के नए वेरिएंट से अब तक तीन सौ सत्तावन लोग संक्रमित।
गुरुवार को ओमिक्रॉन के सबसे ज्यादा केस तमिलनाडु में मिले। नए वेरिएंट से तैंतीस लोग पाए गए संक्रमित।
महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के तेईस नए मामले सामने आए हैं। राज्य में इस वेरिएंट से संक्रमितों की संख्या अट्ठासी तक पहुंची।
नागपुर में ओमिक्रॉन का दूसरा मरीज सामने आया। नागपुर एम्स में चल रहा है मरीज का इलाज।
तेलंगाना में ओमिक्रॉन के चौदह नए मामले सामने आए। अब तक इस वेरिएंट की चपेट में अड़तीस लोग।
कर्नाटक में ओमिक्रॉन के बारह नए मामलों की पुष्टि हुई। राज्य में अब तक कुल संक्रमितों की संख्या इकतीस।
केरल में ओमिक्रॉन से संक्रमित पांच नए मरीजों का पता चला है। सभी अस्पताल में भर्ती। राज्य में टोटल केस उनतीस।
गुजरात में ओमिक्रॉन के सात नए केस मिले। प्रदेश में ओमिक्रॉन के तीस मरीज।
उड़ीसा में ओमिक्रॉन के दो और नए केस आए हैं। राज्य में ओमिक्रॉन के कुल चार केस।
ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों के बीच पीएम मोदी ने की हाई लेवल रिव्यू मीटिंग। नए वेरिएंट के प्रति सतर्क और सावधान रहने को कहा।
प्रधानमंत्री ने दवाई और ऑक्सीजन के स्टॉक बढ़ाने के लिए निर्देश, टेस्टिंग और ट्रेसिंग बढ़ाने के साथ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने पर जोर।
हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने के जोर के साथ ही वैक्सीनेशन के काम में तेजी लाने को भी कहा गया। कम टीकाकरण और अधिक संक्रमण वाले क्षेत्रों में केंद्रीय टीम भेजकर राज्यों को सहयोग करने के निर्देश।
पीएम मोदी ने रिमोट एरिया में वैक्सीनेशन का दवा और सप्लाई के लिए I T tools का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करने के लिए कहा।
कोरोना के हालात पर केंद्र ने राज्यों के साथ की बैठक, कहा जरूरत पड़े तो त्योहारों के दौरान लगाएं पाबंदियां।
जिन राज्यों में होने हैं चुनाव, उन राज्यों को केंद्र की विशेष सलाह, वैक्सीनेशन की रफ्तार को बढ़ाएं।
ओमिक्रॉन के बढ़ते केस को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट की केंद्र से अपील, चुनाव आयोग से राजनीतिक पार्टियों की चुनावी रैलियों पर रोक लगाने को कहा।
हाईकोर्ट ने टीवी और न्यूज़पेपर के माध्यम से चुनाव प्रचार करने का सुझाव दिया है। केंद्र से चुनाव टालने पर भी विचार करने को कहा।
ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे के बीच मध्य प्रदेश में रात ग्यारह बजे से सुबह पांच बजे तक लगा night curfew. C M Shivraj Singh Chauhan बोले, जरूरत पड़ी तो और भी उपाय करेंगे।
ओमिक्रॉन को लेकर दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल की बैठक हुई है। कैबिनेट और ऑफिसर्स के साथ हालात की समीक्षा।
दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल का दावा, ओमिक्रॉन से लड़ने को पूरी तरह से तैयार, तीन लाख टेस्ट रोज कर सकते हैं।
केजरीवाल ने दिल्ली वालों को दिया भरोसा, कहा कि दो महीने तक दवा का स्टॉक तैयार रखें, ऑक्सीजन की कमी नहीं होने देंगे।
ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों पर गुजरात के सी एम भूपेंद्र पटेल ने हाई लेवल मीटिंग की, मौजूदा हालात की समीक्षा की।
सी एम उद्धव ने कोविड के हालात पर टास्क फोर्स के साथ बैठक की, नए दिशा निर्देश जारी करने का फैसला।
ओमिक्रॉन के बढ़ते संक्रमण ने महाराष्ट्र सरकार की चिंता को बढ़ाया। डिप्टी सी एम ने कहा, लॉकडाउन नहीं लगाना चाहते हैं, लोग मास्क पहने।
डेल्टा वेरिएंट से कम खतरनाक है ओमिक्रॉन, ब्रिटेन के एक रिसर्च में खुलासा।
अमेरिका में कोरोना की दूसरी दवा को भी मिली मंजूरी, हाई रिस्क वाले मरीजों के लिए है गोली।
देश में कोरोना के सात हजार पांच सौ पचानवे नए केस, चौबीस घंटे में चार सौ चौंतीस लोगों की मौत।
केरल में कोरोना के दो हज़ार पाँच सौ चौदह नए मामले सामने आए, चौबीस घंटे में चौवन लोगों की मौत।
महाराष्ट्र में चौबीस घंटे में कोरोना के छह सौ पंद्रह केस सामने आए हैं, सत्रह लोगों की जान गई है।
मुंबई में चौबीस घंटे में कोरोना के छह सौ दो नए मामले, एक की मौत।
पश्चिम बंगाल में कोरोना के पांच सौ सोलह नए केस, छह मरीजों की जान गई।
उड़ीसा में कोरोना के एक सौ पचपन नए मामले, चौबीस घंटे में एक शख्स की मौत।
दिल्ली में क्रिसमस और नए साल पर शाम को खुले रहेंगे धार्मिक स्थल, कोविड नियमों का पालन अनिवार्य।
तेलंगाना सरकार को हैदराबाद हाईकोर्ट का निर्देश, क्रिसमस और नए साल में सार्वजनिक समारोह को रोकने के लिए लगाएं प्रतिबंध।
देश में अब तक एक सौ चालीस करोड़ पच्चीस लाख कोरोना वैक्सीन की डोज दी गई है। गुरुवार को इक्यावन लाख डोज लगाई गई है।
दिल्ली में कोरोना वैक्सीन लगाने का रिकॉर्ड, अठारह साल से ऊपर की उम्र के सभी लोगों को लगी कोरोना वैक्सीन की सिंगल डोज।
दिल्ली में अब तक एक करोड़ अड़तालीस लाख से ज्यादा लोगों को मिली है पहली खुराक, एक करोड़ पांच लाख लोगों को लगी है दोनों डोज।
महाराष्ट्र के रायगढ़ में बासठ फीसद लोग फुली वैक्सीनेटेड, दूसरी डोज नहीं लेने वालों की सूची तैयार कर रहा है प्रशासन।
कोवैक्स के लिए डी सी जी आई ने सीरम इंस्टीट्यूट से मांगे हैं और डेटा, सीरम ने इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए मंजूरी मांगी है।
तेलंगाना के एक गांव में लोगों ने लगाया दस दिन का लॉकडाउन, खाड़ी देश से लौटा एक शख्स पाया गया था ओमिक्रॉन से संक्रमित।
गांव के मुखिया ने बताया कि संक्रमित शख्स और उसके परिवार को आइसोलेशन में रखा गया है।
संपर्क में आए लोगों को भी रखा गया आइसोलेशन में, ओमिक्रॉन के डर की वजह से गांव वालों का फैसला।
जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में आतंकियों के साथ पुलिस और सुरक्षा बलों की मुठभेड़, एक आतंकी ढेर।
लुधियाना कोर्ट परिसर ब्लास्ट मामले में जांच जारी, बम प्लांट करते समय ब्लास्ट होने का शक।
पंजाब पुलिस का अनुमान बॉम्ब प्लांट करने वाले की ही मौत हुई है, मृतक का डी एन ए टेस्ट कराया जा रहा है।
लुधियाना में एन एस जी, एन आई ए और फॉरेंसिक की टीम ब्लास्ट वाली जगह पर पहुंची और सैंपल जमा किए। आसपास के सी सी टी वी फुटेज भी खंगाले जा रहे हैं।
गुरुवार को लुधियाना कोर्ट परिसर में हुए ब्लास्ट में एक शख्स की मौत हुई थी, पांच लोग घायल।
लुधियाना कोर्ट में धमाके के बाद पूरे पंजाब में हाई अलर्ट, धार्मिक स्थलों समेत सार्वजनिक जगहों पर सुरक्षा बढ़ाने के निर्देश।
केंद्रीय गृह सचिव ने पंजाब के आला ऑफिसर्स से बम धमाके को लेकर रिपोर्ट ली है। गृह मंत्री अमित शाह को दी गई है जानकारी।
सी जे आई एन वी रमन्ना ने लुधियाना ब्लास्ट पर दुख जताया, पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस से बात की।
सी एम चन्नी ने ब्लास्ट को बताया एक और साजिश, कहा कि जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे देश विरोधी ताकतें सक्रिय हैं।
पंजाब के डिप्टी सी एम ने भी हमले के पीछे बाहरी ताकतों का हाथ होने का शक जताया, कहा पंजाब को अस्थिर करने की कोशिश।
ब्लास्ट पर कैप्टन अमरिंदर का ट्वीट, कहा कि मामले की गहराई से जांच होनी चाहिए।
दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल बोले, कुछ लोग पंजाब का माहौल बिगाड़ना चाहते हैं, लेकिन मंसूबे कामयाब नहीं होने देंगे।
राहुल गांधी ने भी लुधियाना ब्लास्ट की कड़ी निंदा की, कहा कि दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
अकाली दल ने बम ब्लास्ट के लिए कांग्रेस और बी जे पी को जिम्मेदार ठहराया, कहा सियासी माहौल अकाली दल के पक्ष में, इसलिए ऐसी घटनाओं को दिया जा रहा है अंजाम।
उत्तराखंड में भड़काऊ भाषण को लेकर वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र त्यागी के खिलाफ एफ I R दर्ज, आठ वक्ताओं के खिलाफ हरिद्वार में केस।
भड़काऊ भाषण मामले में ओवैसी भी जल्द दर्ज कराएंगे शिकायत। मुस्लिम धर्मगुरु महमूद मदनी ने भी गृहमंत्री अमित शाह से एक्शन की मांग की।
यू पी के सी एम योगी आदित्यनाथ आज अयोध्या के दौरे पर जाएंगे, पचास बेड के आयुष अस्पताल का उद्घाटन करेंगे।
उन्नाव, श्रावस्ती, गोरखपुर, हरदोई, संभलपुर और मिर्जापुर में खुलेंगे आयुष अस्पताल। सी एम योगी के साथ आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल भी कार्यक्रम में रहेंगे शामिल।
अयोध्या के बाद बहराइच जाएंगे सी एम योगी, कई परियोजनाओं का उद्घाटन करेंगे, शिलान्यास भी करेंगे, एक जनसभा को संबोधित भी करना है।
अखिलेश यादव के चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देने की मांग पर बोले जयंत चौधरी, पी एम मोदी और सी एम योगी को नींद नहीं आएगी।
अलीगढ़ में आर एल डी चीफ जयंत चौधरी का ऐलान, किसान विरोधी सरकार को उखाड़ फेंकेंगे, युवाओं को दिलाएंगे न्याय।
अलीगढ़ में जयंत चौधरी के समर्थक हुए बेकाबू, भीड़ बढ़ने से मंच टूटा।
दो जनवरी को मेरठ जाएंगे प्रधानमंत्री मोदी, स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखेंगे।
पीएम मोदी की वाराणसी को सौगात, आठ सौ सत्तर करोड़ की बाईस विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे।
पीएम मोदी ने अमूल डेयरी प्लांट का भी किया शिलान्यास, तैयार होने के बाद रोज पांच लाख लीटर दूध की प्रोसेसिंग होगी।
शिलान्यास के बाद पीएम का विरोधियों पर हमला, कहा ऐसे हालात पैदा किए कि गाय की बात करना गुनाह हुआ।
पीएम मोदी का हमला, कहा कि विपक्ष की डिक्शनरी में सिर्फ माफियावाद और परिवारवाद।
पीएम मोदी के यूपी दौरे पर कांग्रेस नेता राज बब्बर का तंज, कहा उत्तर प्रदेश से रिपोर्ट सही नहीं है क्या?
अयोध्या लैंड डील पर घमासान तेज, प्रियंका गांधी ने सुप्रीम कोर्ट से जांच कराने की मांग की।
प्रियंका गांधी का हमला, राम मंदिर के आसपास की जमीन की लूट मची, बीजेपी नेता और सरकारी अधिकारी इस लूट में शामिल।
बीजेपी सांसद लल्लू सिंह का प्रियंका पर तंज, कहा कि राम के नाम से चुनावी बेड़ा पार लगाना चाहती हैं।
बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने भी उच्च स्तरीय जांच की मांग की, कहा जांच में घोटाला निकले तो रद्द हो जमीन सौदा।
समाजवादी पार्टी से जुड़े इत्र और पान मसाला कारोबारी पीयूष जैन के छह ठिकानों पर आयकर विभाग की रेड पड़ी, करीब एक सौ साठ करोड़ की रुपए की अघोषित संपत्ति का खुलासा।
आयकर विभाग की टीम ने कन्नौज में सौ करोड़ रुपए से ज्यादा कैश भी बरामद किया। कारोबारी ने पिछले महीने अखिलेश की मौजूदगी में लॉन्च किया था समाजवादी इत्र।
बाहुबली अतीक अहमद के कब्जे से मुक्त जमीन पर छब्बीस दिसंबर को सीएम योगी करेंगे भूमि पूजन, गरीबों को जल्द मिलेगा आवास।
यूपी के लखनऊ में बनेंगे दो पुलिस थाने, सैरपुर और बीबीडी थाना बनेगा।
उत्तराखंड के पूर्व सीएम हरीश रावत आज दिल्ली में राहुल गांधी से मुलाकात करेंगे, संगठन पर निशाना साधने के बाद पहली मुलाकात।
उत्तराखंड के पूर्व सीएम तीरथ सिंह रावत का निशाना, कांग्रेस पार्टी में मचे घमासान में यूपी में बीजेपी को फायदा होगा।
पंजाब चुनाव के लिए कांग्रेस की स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक, एक परिवार के एक ही सदस्य को टिकट देने का हुआ फैसला।
स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक में नवजोत सिंह सिद्धू भी शामिल हुए। बैठक में एक सौ सत्रह सीटों पर उम्मीदवारों को लेकर चर्चा हुई।
किसान यूनियन के साथ सीएम चन्नी ने की है बैठक, कहा कि किसानों के ज्यादातर मुद्दे हल किए गए हैं, अगले दस से बारह दिनों में दो लाख तक का लोन भी होगा पास।
पंजाब चुनाव से पहले केजरीवाल को झटका, गुरदार गुरदासपुर से आप नेता बघेल सिंह पंजाब लोक कांग्रेस में शामिल हुए।
दिल्ली के सीएम केजरीवाल आज पंजाब के गुरदासपुर जाएंगे, एक जनसभा को संबोधित करेंगे, क्रिसमस सेलिब्रेशन में शामिल होंगे।
बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा आज मणिपुर जाएंगे, एक जनसभा को संबोधित करेंगे।
चुनाव आयोग की टीम दो दिन के लिए देहरादून पहुंची, चुनाव की तैयारियों की जायजा करेगी।
पश्चिम बंगाल में मंत्री फिरहाद हाकिम होंगे कोलकाता के मेयर, सांसद माला रॉय बनी कोलकाता नगर निगम की अध्यक्ष।
सीएम ममता बनर्जी ने निर्वाचित पार्षदों के साथ बैठक की, कहा कि अगर कोई काम नहीं करेगा तो सरकार उसके खिलाफ एक्शन लेगी।
ममता बनर्जी का बीजेपी और सीपीएम पर हमला, कहा बात ज्यादा और काम कम करने की आदत।
बंगाल में बचे हुए निकाय चुनाव बाईस जनवरी और सत्ताईस फरवरी को होंगे, चुनाव आयोग ने हाईकोर्ट को जानकारी दी।
राजस्थान के बारां में जिला प्रमुख सीट हारने पर गुस्से से बीजेपी कार्यकर्ता दिखे, सांसद कार्यालय में तोड़फोड़ की।
कांग्रेस और जेडीएस के विरोध के बावजूद कर्नाटक में पास हुआ धर्मांतरण रोकथाम विधेयक, बीजेपी नेताओं ने लगाए जय श्री राम के नारे।
मुंबई विधानसभा के पास ओबीसी आरक्षण को लेकर प्रदर्शन, सैकड़ों लोग बैनर पोस्टर के साथ पहुंचे।
मुस्लिम आरक्षण की मांग पर बोले महाराष्ट्र के पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस, धर्म के आधार पर नहीं दिया जा सकता आरक्षण।
नगर पालिका चुनाव पर छत्तीसगढ़ के सी एम भूपेश बघेल बोले, हमारे जो प्रत्याशी जीते उन सभी को बधाई, जिनको जिम्मेदारी दी गई थी उन्हें बहुत मेहनत की।
राष्ट्रपति कोविंद ने पी एन पनिक्कर की प्रतिमा का अनावरण किया। कहा कि मानव विकास के कई सूचकांकों में केरल दूसरे राज्यों में आगे।
म्यांमार दौरे पर भारतीय विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला, कहा यहां लोकतंत्र बहाल होना भारत के हित में।
स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल की बैठक में श्रृंखला ने कैद में रखे गए लोगों की रिहाई और संवाद से मुद्दे सुलझाने पर जोर दिया।
उत्तराखंड के सी एम पुष्कर सिंह धामी ने बागेश्वर में कांडा महोत्सव का उद्घाटन किया। कहा पी एम की वजह से कुमाऊं में खुल रहा एम्स।
उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बोधिसत्व कार्यक्रम में हिस्सा लिया। देहरादून में कार्यक्रम हुआ।
जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने श्रीनगर के एक सौ छब्बीस साल पुराने चर्च को पैंतीस साल बाद फिर से खोला। क्रिसमस के दिन होगी यहां प्रार्थना।
एम पी में अब पत्थरबाजों की खैर नहीं। विधानसभा में पारित हुआ संपत्ति नुकसान वसूली विधेयक।
महाराष्ट्र असेंबली में पास हुआ महिलाओं की सुरक्षा से जुड़ा विधेयक। शक्ति बिल को राज्यपाल के बाद राष्ट्रपति को भेजा जाएगा।
आदित्य ठाकरे को जान से मारने की धमकी देने वाला गिरफ्तार। जय सिंह राजपूत की बेंगलुरु से गिरफ्तारी।
दिल्ली पुलिस ने पॉन्जी स्कीम के नाम पर घोटाला करने वाले शख्स को गिरफ्तार किया। अच्छे रिटर्न का लालच देकर महिलाओं से की ठगी।
शिकायत के बाद अपना घर बदलकर फरार हो गया था आरोपी। उनतालीस पीड़ितों से करीब दो करोड़ रुपए ठगी की।
अपने साथियों के साथ मिलकर महिलाओं के लिए किटी पार्टी अरेंज कराता था आरोपी। मोटिवेशनल स्पीकर बनकर की करोड़ों की धोखाधड़ी।
दिल्ली के संगम बिहार में मारपीट की दिल दहलाने वाली तस्वीर सामने आई है। लुटेरों ने दो लड़कों को बुरी तरह से मारकर नाले में फेंका, बाद में एक की मौत।
बीस दिसंबर की रात हुई थी वारदात। बर्थडे पार्टी से लौट रहे थे दोनों लड़के। पुलिस ने दो आरोपियों को पकड़ा, बाकी की तलाश जारी।
राजस्थान के जोधपुर में पेशी पर ले जाए जा रहे आरोपी पर ताबड़तोड़ फायरिंग, इलाज के दौरान मौत।
पुरानी रंजिश का बदला लेने के लिए शार्प शूटर्स को दी गई थी सुपारी। पुलिस ने एक हमलावर को मामले में गिरफ्तार किया।
मुंबई के वकोला में इलाके में होटल में खाना पार्सल नहीं मिला तो इंस्पेक्टर होटल मालिक को पीटा। सी सी टी वी तस्वीर सामने आई।
अपने कुछ स्टाफ के साथ होटल में खाना पार्सल लेने पहुंचा था इंस्पेक्टर। होटल बंद होने का हवाला देकर माल, मालिक ने पार्सल देने से मना किया।
मौके पर मौजूद कर्मचारियों ने होटल मालिक को छुड़ाया। पुलिस ने जांच के बाद कार्रवाई का भरोसा दिया।
जम्मू कश्मीर के बडगाम में नकली नोट रैकेट का खुलासा हुआ। पुलिस ने तीन लोगों को मामले में गिरफ्तार किया।
तेलंगाना में एक सौ तिरासी ग्राम कोकीन बरामद, तीन ड्रग्स तस्कर गिरफ्तार।
गाजियाबाद में दो शातिर चोर गिरफ्तार, चोरी की बाइक बरामद।
यू पी के बुलंदशहर में अस्सी हजार रुपए की अवैध इंग्लिश शराब बरामद, एक गिरफ्तार।
यू पी के चंदौली में आठ लाख की प्रतिबंधित नशीली दवा और तीन लाख की अवैध अंग्रेजी शराब पकड़ी गई, एक गिरफ्तार।
यू पी के शाहजहांपुर में चार ड्रग्स तस्कर गिरफ्तार, करीब साठ लाख रुपए की स्मैक जब्त।
मुरादाबाद में अवैध सब्जी मंडी पर अतिक्रमण के खिलाफ रेलवे का अभियान, हंगामे के बाद सामान हटाने का समय दिया गया।
जम्मू कश्मीर के पुंछ में हुई बर्फबारी, मुगल रोड पर बंद करनी पड़ी वाहनों की आवाजाही।
दिल्ली में प्रदूषण अब भी खराब स्तर पर, एयर क्वालिटी इंडेक्स चार सौ पच्चीस दर्ज किया गया।
नोएडा में कल पांच सौ पच्चीस रिकॉर्ड किया गया था ए क्यू आई, गंभीर कैटेगरी में रही हवा की गुणवत्ता।
कड़ाके की ठंड के बीच दिल्ली में बेघर लोगों को रैन बसेरे में मिल रहा है सहारा, कंबल, चाय, पानी और खाने का है इंतजाम।
दिल्ली के आर एम एल हॉस्पिटल के रेजिडेंट डॉक्टर्स ने अस्पताल के पास अपनी मांगों को लेकर कैंडल मार्च निकाला।
नीट पी जी की काउंसलिंग जल्द कराने की है मांग, बोले सरकार ने अब तक इस मामले में कुछ नहीं किया।
किसानों की तरफ से पंजाब के कई हिस्सों में रेलवे ट्रैक बंद करने के बाद काफी ट्रेनें रद्द की गई हैं। लुधियाना में यात्रियों को परेशानी।
एक यात्री ने बताया, ट्रेन के कैंसिल होने की जानकारी पहले से ना होने की वजह से स्टेशन के कई चक्कर लगाने पड़े।
हिमाचल प्रदेश के शिमला में ठियोग विधायक अपने विधायक क्षेत्र में पेयजल की समस्या को लेकर धरने पर बैठे।
भांडुप में सावित्री बाई फूले अस्पताल में तीन दिनों में चार बच्चों की मौत, एकनाथ शिंदे ने जांच के आदेश दिए।
क्रिसमस से पहले कोलकाता का पार्क स्ट्रीट सजाया गया, लोगों की उमड़ी भीड़।
कोलकाता में ए पी जे हाउस पर पचास फीट ऊंचा क्रिसमस ट्री तैयार किया गया, लोगों के लिए बना आकर्षण का केंद्र।
भुवनेश्वर में क्रिसमस से पहले चर्च को सजाया जा रहा है, अंतिम चरण में सेलिब्रेशन की तैयारियां।
क्रिसमस का त्योहार करीब आते ही पणजी में बाजार सजे, खरीदारी के लिए लोगों का आना जाना जारी।
इंदौर में चर्च और बाजारों में क्रिसमस की तैयारियां जारी, लोगों ने नजर किया उत्साह।
क्रिसमस से पहले पुडुचेरी में भी चर्च को सजाया गया, लोगों की भारी भीड़ नजर आई।
मुंबई के वर्ली और बांद्रा में क्रिसमस को लेकर खरीदारी हो रही है, दुकानदारों के चेहरों पर रौनक भी दिखी।
राजस्थान के रवि सोनी ने ड्राइंग ड्राइंग में बनाया world record, Guinness Book of World Record में नाम हुआ दर्ज।
रवि ने छह हजार सात सौ इक्यासी स्क्वायर फीट की ड्राइंग बनाकर बनाया वर्ल्ड रिकॉर्ड, बारहवें अटेम्प्ट में हासिल हुआ मुकाम।
अमृतसर में एक ही धड़ से जुड़े सोहना और मोहना को Punjab State Power Corporation Limited में मिली नौकरी, दोनों ने सरकार का शुक्रिया अदा किया।
पांच जनवरी से दिल्ली में दिखाए जाएंगे बाबा अंबेडकर के संघर्ष पर आधारित म्यूजिकल प्ले।
अमेरिका के टेक्सास में केमिकल रिफाइनरी में लगी भीषण आग, निकल रहे बड़े पैमाने पर धुआं, चार लोगों के आग में झुलसने की खबर।
आग सबसे पहले रिफाइनरी के एक हिस्से में लगी, उसके बाद पूरे हिस्से में फैली। फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पाया।
घाना की संसद में सांसदों के बीच जमकर मारपीट, टैक्स बिल को लेकर चले लात घूंसे, सुरक्षाकर्मियों पर भी सांसदों ने किया हमला।
बिल पर बहस के दौरान विपक्षी दलों ने विरोध किया, स्पीकर ने बिल के लिए मतदान कराया, नतीजा टाई रहने के बाद हंगामा शुरू।
अमेरिका के केंटकी में आए चक्रवात में शेरिफ ने दो बच्चियों को बचाया, बॉडी कैमरा में रिकॉर्ड हुआ वीडियो, बच्चे बाथ टब के नीचे मिले।
अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन ने चीन के शिनजियांग प्रांत से आयात पर बैन लगाने वाले कानून पर दस्तखत किए। चीन पर फर्स्ट लेबर के दिए और इस्तेमाल करने का आरोप लगा है।
यूक्रेन को लेकर रूस अमेरिका आमने सामने, अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकेन ने दी रूस को चेतावनी, सेना का इस्तेमाल होगा घातक कहा।
रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने की है पश्चिमी देशों से सुरक्षा की गारंटी की मांग, बोले कि यूक्रेन में नाटो सेनाओं का विस्तार को रोका जाए।
यूक्रेन की सेना ने किया अभ्यास, अमेरिका से मिले एंटी टैंक मिसाइल का किया इस्तेमाल।
सैनिकों ने टैंक रखकर लगाया निशाना, मिसाइल ने पलक झपकते ही लक्ष्य को नेस्तानाबूद किया।
यमन की राजधानी सना में सऊदी अरब गठबंधन की सेना का हमला, हाउती विद्रोहियों के इलाके में किया हमला, घरों को पहुंचा नुकसान।
अमेरिका के वर्लिंगटन में एक कपड़े के स्टोर में फायरिंग, पुलिस की जवाबी फायरिंग में मारा गया हमलावर, एक महिला की भी मौत।
हमलावर एक महिला पर घातक हथियार से हमला कर रहा था, जिसके बाद पुलिस ने चलाई गोली, ड्रेसिंग रूम में चौदह साल की लड़की को भी लगी गोली।
अमेरिका के टेक्सास में तीन साल की बच्ची लापता, पुलिस कर रही है खोजबीन, अपार्टमेंट के प्ले ग्राउंड से गायब हुई।
दक्षिणी भूमध्य सागर में चार सौ पिचासी लोगों को रेस्क्यू किया गया। N G O Medecins Sans Frontier के लोगों ने पांच अलग अलग जगहों पर लोगों को बचाया।
जर्मनी में क्रिसमस को लेकर बाजारों में रौनक, बड़ी संख्या में लोग खरीदारी करने पहुंचे, कोविड की चेतावनी के बाद भीड़।
पाकिस्तान के कराची में बेकरी कर्मचारी ने किया मैरी क्रिसमस लिखने से इनकार, लोगों ने बेकरी शॉप के खिलाफ सोशल मीडिया पर भड़ास निकाली।
ब्राजील के रियो में खाद्य सामग्री बांटने के कार्यक्रम में हेलीकॉप्टर से पहुंचे सांता क्लॉस, बच्चों ने सांता के साथ खिंचवाई फोटो, सांता ने बच्चों को दी बधाई।
स्पेन में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच एक्शन में प्रधानमंत्री, बाहर भीड़भाड़ वाली जगहों पर मास्क पहनना जरूरी।
टर्की में राष्ट्रपति एर्दोगन के फैसले के बाद लीरा डॉलर के मुकाबले पच्चीस परसेंट मजबूत हुआ। एर्दोगन ने दिए लीरा में निवेश करने वालों के लिए पैसे की गारंटी।
उत्तर पश्चिमी अफगानिस्तान पर क्लाइमेट चेंज का बुरा असर, रहने के लिए लोगों को करना पड़ रहा है संघर्ष।
अंडर नाइनटीन एशिया कप में भारत का जीत से आगाज, पहले मैच में यू ए ई को एक सौ चौवन रन से शिकस्त दी।
भारत ने यू ए ई को दो सौ तिरासी रनों का लक्ष्य दिया। लक्ष्य का पीछा करने उतरी यू ए ई की टीम पैंतीसवें ओवर पर एक सौ अट्ठाईस रन पर सिमटी।
भारत की तरफ से राजवर्धन ने तीन विकेट झटके, गर्व सांगवान, विक्की अटावल और कौशल तांबे ने दो दो विकेट लिए।
भारत की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पांच विकेट खोकर दो सौ बयासी रन बनाए। भारत की तरफ से हरनूर सिंह ने एक सौ बीस रनों की शानदार पारी खेली।
कप्तान यश ढल ने तिरसठ और राजवर्धन ने अड़तालीस रनों की पारी खेली। शेख राशिद ने पैंतीस रन बनाए।
हरनूर सिंह को उनकी शानदार शतकीय पारी के लिए मिला मैन ऑफ the match का पुरस्कार। हरनूर ने एक सौ तीस गेंदों पर एक सौ बीस रन बनाए।
भारत ने साउथ अफ्रीका के दौरे पर गई कोई खतरा नहीं, दोनों टीमों के बीच होगी टेस्ट और वनडे सीरीज।
दोनों देशों के क्रिकेट बोर्ड के बीच बनी सहमति, खिलाड़ियों के हर दिन होंगे कोविड टेस्ट, पॉजिटिव आने पर होटल में ही किया जाएगा क्वारंटीन।
क्रिकेटर चेतेश्वर पुजारा को उम्मीद, बल्लेबाजी और गेंदबाजी से जीतेंगे अफ्रीका में सीरीज।
टेस्ट सीरीज से पहले विराट कोहली ने जमकर बहाया पसीना, ट्विटर पर शेयर की प्रैक्टिस की तस्वीर।
साउथ अफ्रीका के तेज गेंदबाज डन ओलिवर ने टेस्ट सीरीज को बताया बड़ा मुकाबला, कहा कि विराट कोहली के सामने गेंदबाजी करना चैलेंज।
साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज के लिए सचिन तेंदुलकर की सलाह, मजबूत फ्रंट फुट डिफेंस करेगा बल्लेबाजों की मदद।
रवि शास्त्री ने विराट को लेकर दिया बयान, भारतीय टीम के पास दक्षिण अफ्रीका में सीरीज जीतने का शानदार मौका।
आर अश्विन के आरोपों पर बोले रवि शास्त्री, कहा मेरी बात से अश्विन आहत हुए तो मैं खुश हूं, मेरी बात ने उसे कुछ अलग करने को मजबूर किया।
अमेरिका ने आयरलैंड को टी ट्वेंटी सीरीज के पहले मैच में छब्बीस रनों से हराया। अमेरिका की तरफ से गजानंद और सुशांत ने धमाकेदार अर्धशतक लगाए।
बी सी सी आई ने किया I P L mega auction की तारीखों का ऐलान, ग्यारह, बारह और तेरह फरवरी को हो सकता है खिलाड़ियों का नीलामी प्रक्रिया की शुरुआत।
I P L की नीलामी से पहले शुभमन गिल की ख्वाहिश, दोबारा के के आर से ही खेलने की इच्छा।
I P L दो हज़ार बाईस की तैयारियों में जुटा सनराइजर्स हैदराबाद, दिग्गज क्रिकेटर ब्रायन लारा को बनाया बैटिंग कोच और रणनीतिक सलाहकार।
सनराइजर्स ने कई दिग्गज क्रिकेटर्स को टीम में शामिल किया। Dale Steyn, Simon Katich, Hemang Badani और मुथैया मुरलीधरन सपोर्ट स्टाफ में शामिल।
बांग्लादेश के ऑलराउंडर शाकिब अल हसन का न्यूजीलैंड जाने से इनकार, कहा बायो बबल में रहना जेल जैसा।
भारत के खिलाफ रिकॉर्ड दस विकेट लेने वाले एजाज पटेल को टेस्ट टीम में जगह नहीं। न्यूजीलैंड टीम ने कहा कि कंडीशन को देखते हुए फैसला।
प्रो कबड्डी लीग में दबंग दिल्ली की शानदार जीत, पुनेरी पलटन को इकतालीस तीस से हराया।
पटना पायरेट्स ने भी जीत से आगाज किया। हरियाणा स्टीलर्स को बयालीस उनतालीस से हराया। गुजरात जायंट्स ने जयपुर पिंक पैंथर्स को चौंतीस सत्ताईस से हराया।
भारतीय पुरुष hockey team F I H ranking में तीसरे स्थान पर, महिला टीम नवें स्थान पर पहुंची।
इंटरव्यू कर रहे पत्रकार ने दिल का दौरा पड़ने पर वकील की बचाई जान, वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल।
मुजफ्फरपुर में सिरफिरे शख्स की करतूत, बिजली के टावर पर अठारह घंटे तक चढ़ा, मिठाई और मोबाइल की मांग, वीडियो वायरल।
महिला का पर्स छीनकर भाग रहे चोर को पकड़कर एक शख्स ने जमकर पिटाई की, सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुआ।
मां के जन्मदिन पर झूम कर नाचे शिखर धवन, सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।